हेलो फ्रेंड, मैं कविता वर्मा एक बार फिर से आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाएँगे कढ़ी, वो भी बिना दही का। बिना दही का भी कढ़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाएँ। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने एक कप बेसन लिया है और बेसन को अच्छी तरह से छान लिए हैं छन्नी की सहायता से। अब एक कढ़ाई को गर्म कर लेते हैं और उसमें हम घी डाल देते हैं दो से तीन चम्मच। घी डालकर हम बेसन को डालकर उसे एक से दो मिनट के लिए हल्का सा भून लेंगे। बेसन को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस एक से दो मिनट तक हम बेसन को भून लेते हैं। तो ये देखिए, एक से दो मिनट हमने बेसन को भून लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। बेसन को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। उसी तेल, उसी कढ़ाई में हम सरसों का तेल डाल दिए हैं। अब ये एक छोटा चम्मच जीरा, दो लाल मिर्च, एक तेज पत्ता और ये एक पिंच हींग। सभी चीज़ों को हम एक बार भून लेंगे। अब हम एक बड़ा साइज़ का प्याज डाल रहे हैं, बारीक कटा हुआ। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज भून चुका है। अब हम इसमें दो बड़े साइज़ का टमाटर डाल दिए हैं। जब क्योंकि मैं इसमें दही यूज नहीं करूँगी इसलिए टमाटर डालना ज़रूरी है, इसलिए मैं इसमें टमाटर डालकर हल्का सा नमक डालकर टमाटर को गलने देते हैं। एक मिनट के लिए ढक देंगे। जब तक टमाटर हमारा गल रहा है हम बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। घोल तैयार करने के लिए हमने एक गिलास गुनगुना पानी लिया है और हल पहले हल्का सा पानी डालकर बिना लम्स वाला घोल तैयार करेंगे। पहले हल्का पानी डालकर ही हम घोल को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहना चाहिए। ये देखिए, हमने अच्छी तरह से बेसन को बेसन को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब हम इसमें आप जितना पानी डालना चाहते हैं उस अनुसार पानी डालें, क्योंकि बेसन में पानी ज़्यादा डलता है क्योंकि ये गाढ़ा हो जाता है, इसलिए पानी उस अनुसार डालें। इसमें लगभग दो गिलास पानी डाला जाएगा। मैं अभी मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब हम बाद में पानी का यूज करेंगे। ये देखिए, टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुका है। अब हम इसमें कुछ मसाले, एक चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, ये जीरा और काली मिर्च का पाउडर, बस ज़्यादा मसाले हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। इन मसालों को हम भून लेते हैं। नमक मैंने पहले भी डाला था इसलिए कम डाला है। अब हम इसमें बेसन वाला घोल डाल देंगे। बेसन वाले घोल डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाले और बेसन के घोल को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मैंने घोल को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक उबाल आने तक इसमें इसको चलाते रहेंगे। इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, इसे चलाते हुए पकाना है। अगर आप चल नहीं चलाएंगे तो इसमें तले में लग सकता है, इसलिए हमें लगातार चलाते हुए ये देखिए, हमने लगातार चलाते हुए इसे दो से तीन मिनट तक उबाल आने दिया है। अब इसे एक उबाल आ चुका है इसमें। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। ये हल्का सा गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं, क्योंकि मैंने बेसन को पहले भून लिया था, इसलिए ज़्यादा इसमें उबाल नहीं आने देंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। और ये कढ़ी में डालने के लिए कुछ पकौड़े तल लिए हैं। इसमें हमने बस नमक और थोड़ी सी हल्दी डालकर छोटे-छोटे पकौड़े तलकर हम कढ़ी में डालेंगे, क्योंकि बिना पकौड़े का कढ़ी नहीं बनाना चाहिए, इसलिए पकौड़े ज़रूर डालें कढ़ी जब भी बनाएं तो। तो ये मैंने जल्दी से मैंने नहीं शूट किया है, बस अब हम इसमें कढ़ी में पकौड़े को डाल रहे हैं। पकौड़े डालकर इसमें हम एक उबाल आने देते हैं। एक मिनट तक इसमें हम फिर से इसे पका लेंगे ताकि पकौड़े अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद कढ़ी बनकर तैयार हो जाएगा। तो बस एक मिनट हो चुका है और हमने गैस के चूल्हे के फ्लेम को बंद कर दिया है। ये देखिए कढ़ी बनकर तैयार हो गया है और ये कढ़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इस समय जैसा कि दही अभी कोरोना के टाइम दही खाने का नहीं है, इसलिए आप इसे बिना दही का भी बना सकते हैं। टमाटर डालकर बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब हम ऊपर से धनिया पत्ता डाल रहे हैं। बस ये कढ़ी बनकर झटपट तैयार हो गया है। बहुत ही स्वादिष्ट। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। Thank you.